तो हेलो दोस्तों, आज मैंने Mission Raniganj मूवी देख ली है और मूवी देख के मैं आया हूँ अभी। अब मैं आपको रिव्यू दूंगा कि मूवी कैसी है, किस तरीके की Akshay Kumar की मूवी है। साल में तीन चार मूवी आई जाती है Akshay Kumar की और ओ माय गॉड जो है वो अभी हॉल से उतरी नहीं और दूसरी Akshay Kumar की मूवी आ गई है Mission Raniganj. बहुत पॉपुलर कहानी है, जसवंत सिंह गिल की कहानी है। 1989 में जब वेस्ट बंगाल में Mission Raniganj जो किया इन्होंने, एक रानीगंज जगह है, वहाँ माइन में एक कोल माइन थी, वहाँ पे बहुत सारे मजदूर फंस गए थे। वहाँ से 65 लोगों को इन्होंने वापस निकाला था अपनी टेक्निक की वजह से, अपने दिमाग की वजह से। उन्होंने कैसे रेस्क्यू किया वो बताया गया है फिल्म में। और जो Akshay Kumar का किरदार है वो उसको बहुत जचता है Akshay Kumar पर, बहुत अच्छे तरीके से Akshay Kumar ने ये किरदार निभाया है। Akshay Kumar जी ने जिस तरीके की मेहनत करी है फिल्म में वो थोड़ी बहुत दिखती है, बट Akshay Kumar उतनी मेहनत नहीं करते जिस तरीके के दूसरे एक्टर्स करते हैं। एक्टर एक एक साल लेते हैं, Akshay Kumar पंद्रह बीस दिन एक महीने में पिक्चर बना देते हैं। तो उन्हें नकली दाढ़ी, नकली मूछ, नकली पगड़ी लाने की जरूरत पड़ती है। बाकी कोई एक्टर होता ज़्यादातर तो वो असली सब कुछ उगाता और पगड़ी वगड़ी लगाता और उसके बाद फिल्म बनाता। और Akshay Kumar को इसका नतीजा भी मिल रहा है। फिल्म बहुत अच्छी बनी, Akshay Kumar ने बहुत अच्छा काम किया है। जो बाकी कैरेक्टर आर्टिस्ट हैं उन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया है, चाहे वो माइन के अंदर के एक्टर हों या माइन के बाहर जो रेस्क्यू कर रहे हैं वो एक्टर हों, कुमुद मिश्रा हो, बाकी एक्टर्स हों, उन्होंने सबने बहुत अच्छा काम किया है। बट Akshay Kumar को उसका फल नहीं मिला। क्यों फल नहीं मिला? क्योंकि Akshay Kumar ने उस तरीके की मेहनत नहीं करी फिल्म में अपने कैरेक्टर को लेके। बाकी फिल्म अच्छी बनी है और Akshay Kumar का जो फिल्म का कलेक्शन आया है वो देख के बहुत बुरा लगता है। किसी भी एक्टर के फ़ैन को इतना बुरा लगेगा फिल्म का कलेक्शन देख के। फिल्म का कलेक्शन सिर्फ दो करोड़ अस्सी लाख आया है पहले दिन। जैसे कि मैंने आपको अभी लाइव में बताया था कल कि दो करोड़ अस्सी लाख सिर्फ कलेक्शन आना, इतने बड़े सुपरस्टार Akshay Kumar नाम, इतने बड़े सुपरस्टार का इतना कम कलेक्शन आना बहुत ही बुरा है। और बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है, चार स्टार, पाँच स्टार, साढ़े चार स्टार, ऐसे स्टार मिलने के बाद भी अगर ऑडियंस इसे नहीं देख रही है तो भाई इसमें गलती फिल्म की नहीं है, Akshay Kumar की नहीं है, डायरेक्टर की नहीं है, सिर्फ अपनी ऑडियंस की है। क्योंकि जो अपनी ऑडियंस है ना, इंडियन ऑडियंस, आज की जो ऑडियंस है वो डिज़र्व ही नहीं करती अच्छी मूवीज़, वो अच्छा कंटेंट डिज़र्व नहीं करती। क्योंकि जब उन्हें देखना ही गोबर है तो उन्हें डायमंड दिखाने की ज़रूरत नहीं है। आप बेकार और घटिया फिल्मों को हिट करा देते हो, ब्लॉकबस्टर करा देते हो, बट एक Mission Raniganj जैसी मूवी आती है, कितनी बढ़िया मूवी आती है, इतना अच्छा कंटेंट लेके आती है, इतना अच्छा काम है, इतनी अच्छी स्टोरी, ट्रू स्टोरी दिखा रखी है, एक इंसान की बायो बायो बायोपिक है और इतना महान इंसान है वो जसवंत सिंह गिल, उसके ऊपर फिल्म है और आप उस फिल्म को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, देख नहीं रहे हो। और कोई अगर घटिया फिल्म जिसमें एक मुक्का मार के बिल्डिंग गिर जाए, ऐसे ऐसी फिल्में आप देख रहे हो जिसमें हेलीकॉप्टर रोक दे इंसान एक हाथ से, ऐसी फिल्मों को सपोर्ट कर रहे हैं। मास सिनेमा जिसे बोला जाता है एक तरीके से कि हीरो ने सौ लोगों के साथ मार दिया। बस लोगों को ऐसा हो गया कि उनको मज़ा आना चाहिए, कुछ भी हो रहा है पिक्चर में, कुछ भी चल रहा है, कुछ भी दिखा रहे हैं, बस लोगों को अगर मज़ा आ रहा है तो पिक्चर सुपर हिट है। अगर फिल्म में कहानी है, फिल्म में सच्चाई है, फिल्म में अगर परफॉर्मेंस अच्छी है तो फिल्म इंडिया में फ्लॉप हो रही है। तो भाई इसमें बॉलीवुड की गलती नहीं है, टॉलीवुड की गलती नहीं है, सिनेमा की गलती नहीं है, इसमें अपनी ऑडियंस की गलती कि उनकी जो जो चूज़ कर रहे हैं वो मूवी वो बहुत गलत चूज़ कर रहे हैं। तो लोगों को ये चीज़ समझनी चाहिए कि भाई अच्छी फिल्मों को सपोर्ट करो। बट थोड़ा सा फ़ायदा हुआ है, कुछ समझदार लोग निकल के आए हैं, देखते हैं कि वो समझदार लोग कितने हैं। अगले दिन जो इसकी एडवांस बुकिंग है वो पहले के दिन की 20 लाख थी और दूसरे दिन की 1 करोड़ के पार एडवांस बुकिंग हो गई। तो पहले दिन अगर 2 करोड़ 80 लाख कमाए हैं तो ये आज के दिन कम से कम 4 से 5 करोड़ कमा सकती है और संडे को और लंबा बूस्ट ले सकती है। बट फिल्म का हिट होना बहुत मुश्किल लगता है क्योंकि जो फिल्म है वो 100 करोड़ की बनी है और फिल्म का कलेक्शन अभी 2 करोड़ 80 लाख हुआ है। अगर आज का कलेक्शन जोड़ ले तो 5-6 करोड़ होगा, वो जो इसका वीकेंड है 10-12 करोड़ होगा। ये फिल्म मुझे लगता है 25 करोड़ पर सिमट भी सकती है। और इसको इतनी निगेटिविटी मिल रही है, इतनी निगेटिविटी मिल रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर जो फैंस लोग हैं, जैसे कि दूसरे एक्टर्स के फैन हैं, वो इसे ट्रोल कर रहे हैं और उनका ट्रोल करना लाजमी भी है क्योंकि भाई इतना कम कलेक्शन किसी एक्टर का नहीं होता है। और जब ए, ए, किसी और एक्टर का फिल्म फ्लॉप होती है या उनका कलेक्शन कम होता है तो akshay kumar के फैंस भी उन्हें ट्रोल करते हैं। ऐसा नहीं है, akshay kumar के फैंस भी उन्हें ट्रोल करते हैं तो उन्हें भी बाउंस बैक मिलेगा ही अगर ऐसा akshay kumar की फिल्मों के साथ होता है। दूसरी तरफ ट्रेंड हो रहा है, akshay kumar के फैंस खुद akshay kumar के खिलाफ ट्रेंड कर रहे हैं कि वो ऐसी कम बजट की चिंदी मूवीज़ ना करें, ऐसी मूवीज़ ना बनाएं जिससे उनको हर्ट हो और ऐसी फिल्में फ्लॉप हों box office पे, ऐसा वो कह रहे हैं। बट akshay kumar ने ओ माय गॉड 2 जो थी क्लैश के साथ 150 करोड़ दे दी और यहाँ सोलो रिलीज लगभग थी, दोनों का कोई असर नहीं पड़ा, दोनों फिल्म का कुछ पता ही नहीं चला। तो जो Mission Raniganj है एक तरीके से akshay kumar के लिए सोलो रिलीज हो गई और वो तब भी इतना कम कलेक्शन कर रही है, तो ये बहुत बुरा है। दूसरी तरफ अगर फिल्म की बात करें तो फिल्म में जो काम हुआ है, फिल्म की जो स्टोरी लाइन है, स्क्रीन प्ले है, एक्टर्स का काम है, परफॉर्मेंस है, बहुत अच्छा दिखाया गया है। एक ये इंस्पायर करने वाली मूवी है, एक इंस्पायर मैसेज देने वाली मूवी है और एक ट्रू स्टोरी है, तो इससे हमें सीखना चाहिए। आपको मैं बोलूँगा कि आप Mission Raniganj ज़रूर देखें, एक बहुत सिनेमैटिक एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा, बहुत अच्छे तरीके से अलग तरीके से फिल्म बनाई है, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा फिल्म देख के। और फिल्म देख के अगर आप बाहर आओगे तो आपको ये फिल्म बुरी नहीं लगेगी, आप इसको तारीफ़ ही करोगे। दूसरी बात करते हैं akshay kumar जी की। इस फिल्म का नाम है mission Raniganj the great Bharat rescue, but इसका नाम पहले द ग्रेट इंडियन रेस्क्यू था, ये सबको पता है। और akshay kumar जी ने कुछ दिनों पहले कुछ पॉलिटिक्स के चक्कर में फिल्म का नाम इंडियन से भारत कर दिया। तो akshay kumar जी को पता नहीं, akshay kumar जो प्रोड्यूसर हैं या कोई भी है, वो प्रोड्यूसर हैं या कोई भी है, उनको क्यों डर लग रहा है भारत नाम की जगह इंडिया नाम बोलने में, द ग्रेट इंडियन रेस्क्यू रखने में उन्हें डर क्यों लग रहा है, the great Bharat rescue. But जब द ग्रेट इंडियन रेस्क्यू था तो वो एक पॉलिटिक्स के चक्कर में द ग्रेट भारत रेस्क्यू करते हैं, तो ये भी सोचने वाली बात है कि भाई इसमें भी पॉलिटिक्स हो रही है। दूसरी तरफ akshay kumar ने सेंसर बोर्ड को लताड़ा है कि भाई सेंसर बोर्ड को आ, मेरी ओ माय गॉड फिल्म क्यों बुरी लग रही है। जब मैंने जितने लोगों को फिल्म दिखाई, जितनी पब्लिक ने फिल्म देखी, ओ माय गॉड बहुत अच्छी फिल्म लगी, ओ माय गॉड 2। और बट सेंसर बोर्ड को छोड़ के ये फिल्म सबको अच्छी लग रही है, सेंसर बोर्ड को क्यों नहीं लग रही है? आपको पता है कि सेंसर बोर्ड में कौन लोग बैठे हैं, तो सेंसर बोर्ड आप उन्हीं के फेवर में हमेशा रहते हो, सबको पता है कि akshay kumar किस फेवर में एक तरफ साइड में रहते हैं। अगर akshay kumar को अपने बॉलीवुड का ही सपोर्ट सपोर्ट है, बॉलीवुड ने akshay kumar को बनाया, अगर akshay kumar उनके ही सपोर्ट में रहे तो akshay kumar के लिए ज़्यादा बेनिफिट है। जैसे कि शाहरुख खान कभी भी बॉलीवुड के खिलाफ नहीं गए और बॉलीवुड के सपोर्ट में ही रहे और आज शाहरुख खान को उस चीज़ का बेनिफिट भी मिला, शाहरुख खान को उस चीज़ का आज फ़ायदा भी मिला और शाहरुख खान की फिल्में आज चल भी रही हैं। तो भाई Mission Raniganj के बारे में मैंने आपको बता दिया कि Mission Raniganj जो है वो इस तरीके की फिल्म है और आपको ज़रूर देखनी चाहिए। फिल्म बहुत अच्छी है और ऐसी फिल्मों को ऑडियंस को सपोर्ट करना चाहिए। ऑडियंस ऐसी फिल्मों को सपोर्ट नहीं करती, बेकार फिल्मों को सपोर्ट करके उसे ब्लॉकबस्टर बना देती है। तो ये कमी इंडियन ऑडियंस के सिनेमा की नहीं है। तो भाई सिनेमा आपको अच्छी मूवी देख रहा है, आप नहीं देखना चाह रहे हो तो वो आपकी गलती है। तो मैं आपको बोलूँगा कि आप Mission Raniganj देखिए और बाकी मेरे चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपने अगर Mission Raniganj देखी तो कमेंट करके बताइए और अगर आपको कुछ पूछना है तो वो भी आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए टाटा।